बर्ती गर्मी से परिशान हो रहा है लोग गर्मी से होने वाली मौत की नहीं थम रही रफ्तार गर्मी को लेकर गया में 144 धारा लागू सुत्रों के हवाले से ख़वर मौती सरकार के दूसरी कारेकाल में शुरू हुई संसदी कारवाही 26 जुलाई तक चलने वाले सत्र में 5 जुलाई को होगा बजट पेस पारंप्रिक पोशाक पहन सांसद गोपाल जी ठाकुट पहुचे संसद गया में दिखिया नोखी शादी दुलादुलन ने वर्माला से पहले पौदा लगा कर लोगों को किया जाग रुख दिया परयावरन के प्रती प्यार का संदेश अतितियों को भी पौदा गिफ्ट कर शादी बनाया खार्ष विश्व कप में भारत और पाकिस्तान को फिर्दी मात मैंचेस्टर के मैदान में भारती बलेवाजों ने पाकिस्तान को धोया पाक को मिली बड़े अंतर से हार नमस्कार मेहुश्यानी और आप देख रहें न्यूस बन इलेवन प्रदेश में मौसम मागोगल रही है राजधानी में गर्मी ने 53 सालों का रिकॉर्ड तोर दिया है वही शनिवार से अपतक इन दो दिनों में लू से लगवग 161 लोगों की मौत हो चुकी है जो की मौत का सिलसला थमने का नाम नहीं ले रहा है वही रविवार को लू से 101 लोगों को लिल लिया है इससे पहले शनिवार को गया और आसपास के इलाकों में साथ से अधिक लोगों की मौत और मौत गर्मी से ही होई थी सबसे खराब हालत और अंगाबाद की रही जहां 35 लोगों की मौत होई थी वही राज के विबिन अस्पतालों में 300 से अधिक मरीज भरती हैं जिन में दरजरों की हालत गंभीर काफी गंभीर बताई जा रही है तक कानल आप एंप Solar, एंप एंप, एंप एंप, अंप, टनुझ मुझ एंप, डिल्र एंप, लिल्त जाए, एंप, विए निल्ड़ुकर, भरती है झाल, झाल, झाल गया में प्रमंडल आयुत लू के चपीट में मरीजों की हालत देखने अनुगरा नरायन अस्पताल पहुंचे इस दुरान उनों इमर्जेन रिवार्ट में भारती मरीजों से बातचीत की और वेवस्थाओं की पूरी जनकारी ली वहीं अस्पताल प्रशासन के अधिकारियों को आवश्चक निर्देश भी दिये गए इस दुरान सुत्रों से खबर है कि गया में 11 बजे से शाम 5 बजे तक 144 लागू की गई है इस दुरान लोगों को घर से निकलने के अनुमती नहीं होगी वहीं गया में गर्मी से अब तक 60 लोगों को लूग लगने के वजे से मौत हो चुकी है जिसके वाद यह आदेश जाली किये गए हैं झाली के पैंटी के पड्री ये कर से थाद से अक्ताि ऎए होगी अधिक जानकारी के लिए गया से हमारे सही योगी जूट चुके हैं जी जिस तरह से गया में 144 धारा लागू की गई है क्या कुछ मामला क्या है जी अभिशेक जीस तरह से यहां पे अनुगरा नर्यान अस्पताल में आप जो प्रमेंडल आयूक थे वो पहुंचे और कहीं न कई मरीजों की हालत जिस तरह से हमें यहां पे देखने को मिल रही है कि किस तरह से लोग गर्मी से परेशान है और 144 धारा लागू की गई है जिस लगता है हमार संपक तूट चुका है हम आपको एक बार फिर बता दे कि गया है में 144 धारा लागू कर दी गई है बढ़ती गर्मी को देखके जिस तरह से आप देख सकते हैं विजुल में किस तरह से लोग जो यहां आप गर्मी से परेशान है अस्पतालों में लोग कही ना कहीं गर्मी से लड़ रहे हैं और परेशोनों को भी खास ही ज़ादा परेशानियों का सामना करना पर रहा है इसमें बहुत जादा स्टिंग भी नहीं होता है। तो बचाने का तो एक ही करिका है कि उसको फिट से पुलिंग कीजिए। जितना आइस में है, डब में है तो उसमें डाल दीजिए। जितना पानी पिला सकते उतना पुलाइए। इसके लिए दो इस्तर पर प्रयाब किया जा रहा है, एक तो यहां पर इलाज की वेवस्ता, इलाज की समुचिक वेवस्ता यहां पर जो नया बिल्डिंग बना है जो आप देख रहे हैं। उसमें एर कंडिशन बगर अलगा जे उसको मरीजों को उपित बनाया गया है, उसमें अलड़ी बैट हमारे पास मुझूद है, अभी हमारे पास एक तो इस्तर मरीज एक वेवस्ता है, जो इलाज रत हैं, सारे लोग खत्रे से बाहर है, कोई क्रिपिकल कंडिशन में नहीं ह तो वहीं रोटास के सासरा में लोग की चपेट में आने से एक वेक्टी की मौथ हो गई, वहीं स्थाने स्वास्तर केंडर में एलाज के दरान मरीज किस्तिती चिंता जरनक बनी हुई थी, जिसे सदर अस्पता लाने के क्रम में उसकी मौथ हो गई पटना सिटी में रास्ट्री जनता दल के कारे करताओं ने सियम नितिश कुमार और केंडि स्वास्ते मंती डॉक्टर हर्श वर्दन का पुतला फुका वहीं सरकार के खिलाब जम करनारे बाजिवा प्रदर्शन भी की बता दे कि बदहार स्वास्ते व्यवस्ता को लेकर कारे करता अक्रोशी देखे कितनी माओं की गोजपुनी हो रहे हैं कितनी की कुफ उजर रहा है और हमारे सरकार को ध्यान नहीं दे रहे हैं यह हमारे बिहार के मुख्या अधर नियसरी नितिश कुमार जी दिल्ली में जाकर सोई हुए है अस्वानी कुमार चोबे जी भागलपुर में विज़े जिलुसनी कार रहे हैं यहां बिहार में मर रहा है बच्चा रोज के रोज घंटे घंटे मर रहा है वहीं कल शाम राज़त प्रदेश अध्यक्ष रामचन्दे पूर्वे ने पार्टी के प्रदेश का रियाले में प्रेस कॉन्फरेंस का एजन किया जहां उन्होंने चंकी बुखार और गर्मी से हो रही मौतो पर सरकार को आरे हातो लिया वहीं उन्होंने कहां कि पूरा प्रदेश सुखे की चपेट में है और लोगों को पीने के लिए पानी भी नहीं मिल रहा है और सरकार नीन से सो रही है पर कोई उसका उपकरन होगार नहीं है तिसरी बात जब कोई आपदा आता है चाहे बार हो चाहे बार की अस्तिती में आप सभी जगे इस्पेशल मजिश्टेट बहाल की जाते है खास करके जब कोई तनाओ की अस्तिती होती है तो इस्पेशल मजिश्ट बहाल की जाती है ल और सरकार के कोई परतिनिधी, सरकार के कोई हम्यों के जाने के बाद, सरकार के मंतरी और हर्स बर्धन शाहब जो सास्त मंतरी हैं वहाँ पर गए थे. सबसे बड़ी चीज जो हमने पाया, हमने सोचा कि इतने बच्चे जो यहाँ पर अगुटेड हैं, उन बच्चों में क्या मेरे कोई खंदान का बच्चा है की नहीं, मेरे परिवार का बच्चा है की नहीं, तो दूर दूर से खोजरे के बाद हमने देखा कि विरामचंदर पुरवे के खंदान और इनके परिवार का कोई बच्चा वहाँ पर नहीं है, सबी गरीब का बच्चा है और जितने भी बच्चे थे वे सबी कूपोस्चित थे यानि सरकार का जो पोशन का कारकरम चल ला है वो बिल्कुल लूट खसुट में है गरीब बच्चों को के लिए वो पोशन का कोई कारकरम वहाँ पर नहीं चल ला है बलकि सभी बच्चे जो हैं सो कुपोर्शन की अस्तिती में आये इस बिमारी के खिलाप इस्टर्ग करने की पुरी ताकत उन बचों में नहीं थी मोरी सरकार 2.0 की संसतिय परिक्षा से शुरू हो चुकी है वहीं सत्रवी लोकसभा का पहला सत्र आज शुरू हुआ इस दोरा ने सांसदों की शपत भी दिलाई गई वहीं लोकसभा चुनाओं में पच्चन जीत हासिल कर सत्ता में बीजेपी ने चाही चाहेंगी कि सत्र में बजट के अलावा अन्य अटके हुए विधेकों के पास को पास करा जा सके वहीं सत्र की शुरुआत रास्टरकान से साथ हुई इसके बाद दो मिनट का मौन भी रखा गया फिर सांसद की कारवाई शुरू हुई जिसमें विरेंदर कुमार को प्रोटेम स्पीकर ने सांसदों को शपत दिलाई आसे शुरू हुई सत्र 26 जुलाई तक चलेगी जिसमें 5 जुलाई को बजट पेश किया जाएगा उसके कर्तवियों का स्रद्धा पुरवक निर्वहन करूंगा 27 की शुरूआज से पहले पीम मुदी ने पत्रकारों को संभुदित किया जहानों ने देश के लोगों लोग तंत्र के साथ ही विपक्ष को भी लेकर बोला लोग तंत्र में विपक्ष का होना, विपक्ष का सक्रियों होना, विपक्ष सामर्तवान होना यह लोग तंत्र के अलिवारियों शर्क है और मैं आशा करता हूं कि प्रतिफ़क्ष के लोग नंबर की चिंता छोड़ दें, देश की जनकानों को जन नंबर दिया है, दिया है, लेकिन हमारे लिए उनका हर शब्द मुल्यवान है, उनकी हर भावना मुल्यवान है और सदन, जब हम उस चैर पर बैठते हैं, एंपी के रूप में बैठते हैं तब पक्ष लिपक्ष ज़्यादा निश्पक्ष का स्पिरिट बहुत महतवर रखता है और मुदी विश्वास है कि पक्ष लिपक्ष के बारे में बटने के बजाएं मिश्पक्ष भाव से जन कल्यार को बात्वित्ता देते हुए, हम आने वाले पाँच साल के लिए छोटे से ब्रेक अब बने रही हमा साथ चुना है आसमानों को तो बैंकर सचा है ना चाहे बैंकिंग हो या रेलवे या फिर ससी या टीटी सभी है असमान जब बैंकर सचा का हो साथ जहां मिलेगा आपको बेस्ट फैकल्टीज का साथ जो देंगे आपको फ्री डेमो क्लासेज वो भी चार से पांस दिनों के लिए स्टडी मटेरियल स्पेशल 3D जेनरल अवेरनेस क्लासेज डाउट क्लासेज टेस्ट इस्केशन्स ग्रूप दिसकेशन्स और जीके जीएस के क्विस कॉंपेटिशन्स और रेगुलर अपडेट रिगार्डिंग रिकृट्मेंट्स तो देर किस बात की जल्दी जाईए और पहुंच चाहिए अपने करियर को एक नई ओचाहि तक करियर पावर बैंकर सद्डा सेकंड फ्लोर तीवारी कॉंप्लेक्स और पीएस मोर रगुनाथ पत्थ दानापूर पत्ना कॉंटाक करने के लिए डायल करें डबलेट 25371002 और मिलें डैरेक्टर यदुनाथ सिंग से और बढ़ाय कदम सफलता की ओड़ जाल करो कर दो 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 कर जोना है आसमानों को तो बैंकर सद्धा है ना चाहे बैंकिंग हो या रेलवे या फिर S.S.C. या T.E.T. सभी है असान जब बैंकर सद्धा का हो साथ जहां मिलेगा आपको बेस्ट फैकल्टीज का साथ जो देंगे आपको फ्री डेमो क्लासिस वो भी चार से पांस दिनों के लिए स्टडी मटेरियल स्पेशल 3D जेनरल अवेरनेस क्लासिस डाउट क्लासिस टेस्स डिसकर्शन्स ग्रूप डिसकर्शन्स और जीके जीएस के क्विस कॉंपेटिशन्स और रेगुलर अपडेट रिगार्डिंग रुकृट्मेंट्स तो देव किस बात की जल्दी जाएए और पहुच चाहिए अपने करियर को एक नई उचाहितक करियर पावर बैंकर सद्डा सेकंड फ्लोर तिवारी कॉंप्लेक्स और पियस मोर रगुनाथ पत्थ दानापूर पत्ना कॉंटाक करने के लिए डायल करें डावलेट टू फाइफ थी सेवन वन डावल जीरो टू और मिलें डारेक्टर यदुनाथ सिंग से और बढ़ाई कदम सफलता की हो रेके वाराब का स्वागत है कथिहार में मदर्सा बोट का एक्जाम कैंसल होने पर आक्रोशित सैक्रोस छात्र और अभिभावकों ने हाईवे को जाम कर हंगामा किया दरसल भारत पाकिस्तान मैच की वज़े से परिक्षा कैंसल कर अगले दिन परिक्षा होनी थी वहीं जीरा प्रशासन ने प्रशासन से छात्र इस मामले पर कारवाई करने की मांग कर रहे है जारें रहे हैं वो फोर्ट परूइक रहे जिए जहां पर्णां परिक्षा के लिए जिस वाएज उनको बताया गया था कि अगला दिन वज्वमिवकों के इक्जाम इफटेटिंग वर कैंसल किया जाता और रिजन है बताए गया था किल इंडिया पाइस्तान तर्मयच है जिसके वायद से आप लग मताईए उस एक्जाम को अगले दिने इनुग सुला तारीख पर एक्जाम ले लिए जाएगा आज ज़का है इलान यहां पर लगा गया सुला तारीख को जब क्या हम लोग पंदा तारीख को बता दिया गया था कि आप लोगो सुला तारीख को नहीं आना है लेकिन एलान लगाया है उसके बार कौन आएगा यहां पर एक्जाम देने के लिए आएका बच्चे उनको बता आए गया था कि अगला दिने अपराधियों ने कप्रवेवसाई से आठ लाक प्लिस ने एका अपराधि को गिरफतार कर लिया है वहें तीन अन्य अपराधियों की तलाश अभी भी जारी है से बचार से निकल लेते भागलपूर के और जा रहे हैं रास्ते में दो बाईक वाला ओवर्टेक किया हमको चारो के बच्चे लापूर से पहले चारो के हाथ में बंदूख था चारो ने मेरे दो गो आगे से जाए मनलगी तो एक गड़ी आगे मेरे तम सठा के गड़ी रो कतिहार में गुप सुषना की अधार पर छापे मारी कर शराब कारोबारी को गिरफतार किया गया वहीं शराब कारोबारी के घर्प की तलाशी के दरौन एक लोड़ेट डेसी कट्टा भी बरामत किया गया और मामनी की जाच कर रही है प्लिस बरते अगली खबर की ओर सहरसाग में मवेशी से मुण की फसल खिलाने को लेकर दो पक्चों में मार पित हुई वही घटना में जख्मियों को सरनस पताने भरती किया गया है वही घटना के चार दिन बाद भी प्लिस जख्मियों का बयान नहीं लेने पहुँची है आरा में अपराधियों ने दम पती को गोली मार का जख्मी कर दिया वही घटना की सुचना मिलते ही मौके पर पहुंची पलिस मामनी की जाच में चुट गई है कर दो कि यह सुवन बेभी है इनके पाइना अर्म में एक बूली लगा हुआ है रहा है बतान की पाल निकर करें उनके चाति ने लगा है उनक चाति नियकरा है और हाथ में जी चुक है तो इनका जो संतोस कुमार है उनका तो इस्थिती काफी गही है इनको रेपत दिया गा रहा है कि एंसी फटना के लिए लेकिन ये जो लेडी है शुमन देवी कि इनका इलाज है यहां पर संभाव है तो इनका हम लोग एक्सरे करा रहा है और जल से जल इनका तो इस्थित में हम लोग कंप्लीट करेंगे तो इस्थित में तला में करके है इस्थित के लिए जमीन पर साथ निस्चा योजना के तहत कारे किया जा रहा था जिसे लेकर दो गुट आपस में भीड़ गए जिसमें आधर दर्जस अधीक लोग घायल हो गए वहीं हत इसना के बाद पलिस मामरी की च्छान बिन कर रही है कटिहार में को ख्यात बदमाश गीरों के सरगना को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है वहीं बदमाश के पास से लोड़ेड देसी पिस्टल सहीट लूटी गई बाइक और मोबैल भी बरामत की गई है सासराम के रामारानी बालिका उच विद्याले में चल रहेवन रक्षी भरती परिक्षा के दरान राजी उननां के युवा को पलिस ने गिरफतार किया है जिस पर आरोब है कि वह फरजी तरीके से अपने दोस्त की परिक्षा दे रहा था है वह पलिस मामरी की जानकारी के लिए राजी और उसके दोस्त अजीत से जानकारी जुटा रही है कि अगरे देखे लाजी है अगे जिस पर नहीं करने है आप अगरे इंपरेशनेटर तो क्या है मुझे पर डाउट हो गया शरको तो सर ने सिगनेचर खरीकार वाया बाई फोटोड़ों भीकारवाया दोनों थे नहीं ही तो उनको डाउट पर गया मने शरीप दरगाप परिसर में सूफी महत्सव का आईजन किया गया जिसका घाटन स्थानिय विधायक और जिलादिकारी ने किया वहीं सूफी महत्सव में फीर कम देखने को मिली बाज आरकर के खबरों की करते हैं राजी पुलिस ने आटो चालक से लूट पट कर रहा है अपरादियों को गिरफ़तार किया है वहीं अपरादियों के पास से पुलिस ने कट्ट और चाको भी बरामत किया बताया जा रहे कि दोनों अपरादी शेहर में किसी बड़ी को अंजाम देने वाले थे गिरटी में सड़क हाथ से के दरान बाइकसवाद युवकों की मौत हो गई वहीं स्थानिय पलिस ने शाओ को पोस्तमाटन के लिए सदर अस्पताल भेज कर मामली की जाच कर रही है ब्रोटन बस इतना ही इसा ही तमाम भरी खबरों के लिए देखते रहें निउस 111 नमस्कार झाल